विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया जी खुद इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। पठानिया साहब, बहुत बहुत स्वागत करती हूँ News18 पर आपका। ऐसी घड़ी में भी आपने महत्वपूर्ण समय हमारे लिए निकाला, उसके लिए आपका बहुत आभार सर। लेकिन आ, सवाल उठाए जा रहे हैं आपके इस फैसले पर, जिस तरह से आपने निष्कासन की जो ये पूरी प्रक्रिया, जो विधायकी को रद्द करने को लेकर जो आपने तमाम पहलू सामने रखे हैं, इस पर कई सवाल उठाए जा रहे हैं, क्या कहेंगे सर?
मुझे ये मेरा फैसला है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, और ये फैसला मुझे जो
ये फैसला मुझे जो एंटी डिफेक्शन लॉ है हमारा,
हम्म।
जो पार्लियामेंट ने बनाया है और उसके उसके ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट ने अलग अलग समय में अपना जो है इसको इवॉल्व किया है, जजमेंट्स दी हैं, अपना दृष्टिकोण दिया है, उन सबको जो है साइट करके ही मैंने ये फैसला दिया है।
जी।
और ये पिटीशन जो है ये इसका टाइटल है Shri Harshvardhan Chauhan versus Chaitanya Sharma and others. इसमें छः रिस्पोंडेंट्स हैं।
जी।
पिटिशनर हर्षवर्धन चौहान हैं, पार्लियामेंट्री अफेयर मिनिस्टर, जिनका संबंध कांग्रेस पार्टी से है। इनका जो केस है वो विप को डिफाई करने का है। जो three line whip Congress party ने फाइनेंस बिल को पास करने के मुतल्लिक रखा और उस पार्टी की मीटिंग में ये छः के छः मान्य सदस्य उसमें हाजिर थे और रिकॉर्ड का पार्ट है, पिटिशन का पार्ट है, जजमेंट का भी पार्ट है।
हम्म।
और जब अंदर वोटिंग हुई तब भी वो हाउस जो हमारा रजिस्टर है प्रेजेंस का, जहां मेंबर्स की मान्य सदस्यों की हाजिरी लगती है, उसमें भी उनके दस्तखत हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब वोटिंग हो रही थी, अंदर वोट होना था डिमांड को, फाइनेंस बिल को, तो ये एबसेंट थे।
हम्म।
तो they have attracted the provisions of the anti defection law.
जी।
और उन जब एंटी डिफेक्शन लॉ के प्रोविजन को आप अटैक करेंगे, वायलेट करेंगे, तो ये पिटीशन जो है स्पीकर के पास आएगी और स्पीकर को कम के कम से कम समय में इसका निर्णय करना है, क्योंकि वर्तमान में राजनीति में जो ये खरीदो फरोख्त हो रही है, व्यापारीकरण हो रहा है राजनीति में, और इस कानून के जो मंशा है वो आया राम गया राम की जो राजनीति है उसको समाप्त करना है।
हम्म। हम्म।
और किसी भी प्रकार का दबाव चुने हुए प्रतिनिधियों पर ना आए, अपना आचरण वो ठीक रखें। और जिस जनता ने उनको चुनकर भेजा है, जिस पॉलिटिकल पार्टी ने उनको फील्ड किया है और जिस विचारधारा से वो चुन के आए हैं उस उसकी पूरी मान और मर्यादा रखें।
हम्म। हम्म। जी।
अगर उस पार्टी की विचारधारा में उनको विश्वास नहीं है तो पहले वो सदस्यता से जो है रिजाइन करें, फिर चुनाव में जाएं, किसी और पार्टी की विचारधारा से चुनाव में जाएं।
हम्म।
यही कानून बोलता है, ये एंटी डिफेक्शन लॉ यही बोलता है।
जी। हम्म।
और जब पार्टी का विप डिफाई करेंगे then you attracts the provisions of the anti defection law.
जिसको मैंने एग्जॉस्टिवली इन जो है अपनी जजमेंट में इसको डिस्कस किया है और मैंने ये कहा है, मुझे लगा है कि इन्होंने वायलेशन की है।
हम्म
They have incurred disqualification under para two sub para one clause A of the 10th schedule. I therefore hold and declare the respondent number 1 to 6, that is all six honorable MLAs, uh, uh, have ceased to be a member of the Himachal Pradesh Legislative Assembly with immediate effect.
hmm ठीक है, हम्म
ये अभी जो जजमेंट ये आ गई है, ये अभी तुरंत जो है ये लागू हो गई है।
जी, हम्म
ये सारी जो है ऑनलाइन मिलेगी, पोर्टल पर जाएगी और किसी को सर्टिफाइड कॉपी चाहिए तो नियमों के मुताबिक जो है 24 घंटे में वो अप्लाई करके उसको ले सकता है।
हम्म ठीक है, ठीक है, ठीक है। लेकिन आ, आ, सर दो बातें यहाँ पर हैं। आपने कानूनी पहलू इसके बखूबी गिनाए कि किन किन एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत किस तरह से आपने इसको लेकर निर्णय लिया है, एग्जॉस्टिवली आपने उसको पूरी तरह एक्सप्लेन किया है। साथ ही साथ एक राजनीतिक पहलू भी इसके साथ जुड़ता है। आ, आरोप ये लग रहे हैं विपक्ष की तरफ से कि संसदीय कार्य मंत्री हैं हर्षवर्धन चौहान, उनकी उनकी शिकायत पर सिर्फ एक तरफा कार्रवाई आपने त्वरित प्रभाव से की है, समय आपने पर्याप्त नहीं दिया उन छह निष्कासित विधायकों को। इस तरह के आरोप विपक्ष लगा रहा है सर।
ये आरोप बिल्कुल निराधारहीन निराधार हैं। अभी आवाज़ नहीं आ रही है मुझे, पता नहीं उधर भी जा रही नहीं जा रही।
सर सर मैं मैं सुन पा रही हूं आपको सर।
ये आरोप, हाँ, ये आरोप बिल्कुल निराधार हैं, क्योंकि समय देने की बात नहीं है।
हम्म
जब दोनों पक्षों के वकील हाजिर हो जाएं तो उससे आप क्या इन्फ्रेंस निकालेंगे, उसका क्या मतलब है कि आपको जानकारी है तभी जो वकील हैं वो हाजिर हुए। आपको ये जानकारी है कि विषय स्पीकर के ध्यान में आया है और जिस पार्टी से उनका संबंध है उन्होंने कोई केस किया है और हमने तत्परता दिखाते हुए, क्योंकि ये मुझे दिखाना है, तत्परता मुझे दिखानी है, दिस ये जिम्मेवारी संविधान मुझे देता है।
जी। हम्म हम्म जी। हम्म
I am one of the functionary under the constitution और मुझे अपने उन संवैधानिक जो मुझे दायित्व है उनका निर्वहन करना है।
जी जी
इसलिए मैंने ये समझा कि विषय बहुत गंभीर है और इसमें अब जो है मुझे चाहे रात भर भी काम करना पड़े तो मुझे करना है।
हम्म जी।
और मैंने मैं तो असेंबली को भी दस दस बजे तक चलाता हूँ और ये जानते हैं बहुत सारे लोग तो ये होते नहीं हैं, बैठना नहीं चाहते अंदर।
हम्म हम्म
लेकिन मैंने कल भी कहा, दोनों जो हमारे लर्नर्ड एडवोकेट्स कल आए थे, मैंने हियरिंग के लिए टाइम दिया था डेढ़ बजे, क्योंकि मुझे पता है एक से दो बजे तक लंच ब्रेक होता है और लंच से पहले पहले सारा बिजनेस ट्रांजेक्ट हो जाएगा।
हम्म हम्म
लेकिन कल इस प्रकार का जो हुआ नहीं, क्योंकि जो हमारे अपोजिशन के लीडर्स थे वो ज़्यादा इंसाइटेड एक्साइटेड थे, क्योंकि उनको लग रहा था कि वो जो है जो वो करना चाह रहे थे नहीं हो पा रहा था।
हम्म हम्म हम्म
तो वो अंदर विधानसभा के अंदर उनका आचरण ठीक नहीं था, जिसकी मैंने रूलिंग्स अंदर दी हैं, which I don't want to say here on the media.
ji. Hmm.
What I am trying to say is कि मैंने फिर चार बजे जब मैं फ्री हो गया तो मैंने फिर दोबारा से हियरिंग रिज्यूम की। दोनों जो आ, हमारे लर्नड एडवोकेट्स हैं, एग्जॉस्टिवली उनको टाइम दिया गया, एक दूसरे के आर्गूमेंट्स को रिवर्ट करने का टाइम दिया गया, और जब तक दोनों के आर्गूमेंट्स खत्म नहीं हुए तब तक मैं सुनता रहा और लगातार मैं ढाई घंटे तक कुर्सी पर बैठा रहा, जबकि दोनों लर्नड वकील्स को ये भी मैंने कहा कि चाय भी पी लो, पानी भी हम देंगे आपको, पेशाब जाना है तो बाथरूम भी साथ में है, और वो बीच बीच में जाते भी रहे, रिलैक्स हो गए, पर आप दस बजे तक भी आर्गूमेंट करेंगे मैं सुनूंगा और मुझे आज ही रात को इसका फैसला करना है।
हम्म। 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 जी जी।
I did it, तो what lapse I have committed for that.
जी। हम्म हम्म ठीक है।
और वो बोल रहे हैं कि समय नहीं दिया, समय की जरूरत क्या है भाई?
हम्म।
उसमें रिकॉर्ड के ऊपर हमारे पास पिटीशन में जब पार्टी ने व्हिप इशू किया वो भी है, पार्टी की मीटिंग अटेंड की उसके दस्तखत भी हैं उनके, विधानसभा के रजिस्टर पर भी उनके दस्तखत है, और अंदर जब प्रोसीडिंग हुई हाउस के अंदर जब बिल पास हो रहा था तो एब्सेंट थे।
हम्म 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 हम्म
इससे ज़्यादा और क्या एविडेंस चाहिए?
हम्म
ना उन वकील साहब को कौन सी एविडेंस चाहिए और मुझे भी कौन सी ऐसी एविडेंस चाहिए थी। तो वो तो पार्ट ऑफ रिकॉर्ड है सारा।
हम्म हम्म जी जी।
और उसमें समय अगर मुझे लगता कि वो नहीं आते तो मैं शायद समय दे देता कि भाई आप आज नहीं आए तो मैं कल के लिए रख रहा हूँ इसको, और कल फिर हम we will ensure that कि वो जो है सभी सामान्य सदस्यों को पर्सनली भी जो है उनको जो है ये जो नोटिस है वो दी जाए, वो दिए भी हैं पिछले कल भी पर्सनली भी दिए उनको।
हम्म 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 ठीक है।
हमारे विधानसभा सेक्रेटरी ने जो तत्परता दिखानी थी वो भी की हमने, पूरा जो है रिकॉर्ड बिल्ड करने के बाद ही फैसला दिया है, और ये फैसले में मैंने उनको अयोग्य घोषित किया है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब दिस फैसला is subject of a judicial scrutiny and that can be done, so nobody can stop that also.
हम्म हम्म बिल्कुल। मैं इसी पे आ रही हूँ speaker sir, मैं इसी पे आ रही हूँ आगे आ, कि अब जो छह बागी विधायक हैं जिनके ऊपर ये गाज गिरी है, जिन्हें जिनकी सदस्यता रद्द कर दी गई है, अब खबर ये है कि वो लोग आगे कानूनी प्रक्रिया या लीगल कोर्स ऑफ एक्शन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, इसी पर चिंतन मंथन हो रहा है, कोर्ट का रुख अख्तियार कर सकते हैं। तो क्या अब सरकार तैयार है इस चीज को, इस पूरी लड़ाई को कोर्ट में लड़ने के लिए?
हाँ, ये ये प्रश्न मेरे से मुतल्लिक नहीं है, ये प्रश्न सरकार से मुतल्लिक है।
हम्म
मुझे एज ए अध्यक्ष जो अपने दायित्वों का निर्वहन करना था संविधान के मुताबिक वो मैंने कर दिया है।
हम्म हम्म
हर व्यक्ति के पास अपने अपने अधिकार हैं। अब उन माननीयों के पास सारे विकल्प खुले हैं, वो न्यायालयों में भी जा सकते हैं, न्यायालय भी इस जजमेंट को भी देखेगा, उनकी बात को भी सुनेगा और अपनी जजमेंट देगा।
हम्म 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 हम्म
उसके बाद सुप्रीम कोर्ट भी है, सुप्रीम कोर्ट का एक जज का फैसला जो है फिर दूसरे जज के पास जाता है, फिर जब तीन चार जज की सहमति नहीं बनती तो पांच जजों के पास जाता है।
हम्म
वो सारी जानकारी मुझे है क्योंकि मैं पेशे से भी वकील हूँ, प्रोफेशनल हूँ, and I have a respect to the law also, to the judiciary also.
हम्म। बिल्कुल। hmm. बिल्कुल।
I have a great faith in the judicial system also.
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। स्पीकर सर, बहुत बहुत शुक्रिया।
तो वो वो अपने सारे सारे उन अधिकारों अधिकारों का इस्तेमाल कर सकते हैं, मुझे उससे कुछ लेना देना नहीं लेना।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
मैंने अपना फैसला जो दिया है वो जो है वो है। अब कोर्ट जो बोलेगी वो देखेंगे क्या करना है उसके।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सर, लेकिन एक छोटी सी चीज़ मैं यहाँ स्पष्ट ज़रूर करना चाहूँगी। इस इस सवाल को पूछने का जो जो एक एक इस सवाल को मैंने इसलिए पूछा क्योंकि विपक्ष बार बार ये आरोप लगा रहा था। इससे पहले मैंने बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल से जब बात की थी तो उन्होंने ये आरोप लगाया था, बहुत माफ़ी के साथ मैं कह रही हूँ सर, कि ये आपने अपनी पार्टी लाइन के अंदर रहते हुए निर्णय लिया है, ये डॉक्टर राजीव बिंदल का आरोप था। And that was the reason कि I I asked you this particular question.
Doctor Bindal जो हैं वो इस मान्य सदन के सदस्य भी रह चुके हैं, अध्यक्ष भी रह चुके हैं, और जब वो अध्यक्ष थे तो उनका आचरण क्या था ये भी जो है विधानसभा के रिकॉर्ड पर है।
हम्म। जी। हम्म।
परमार साहब भी इस मान्य सदन के अध्यक्ष रह चुके हैं, उनका क्या आचरण था वो रिकॉर्ड पर है। और मेरा जो एक वर्ष का जो आचरण है एज ए स्पीकर वो भी रिकॉर्ड पर है और नेशनल लेवल के ऊपर भी है।
हम्म।
और हम एक दूसरे को व्यक्तिगत तौर पर भी जानते हैं, चाहे वो बिंदल साहब हों चाहे परमार साहब हों, ये दोनों जूनियर मेंबर्स हैं, मेरे से बाद विधानसभा में आए हैं।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
और जब मैं तीसरी बार का विधायक था तो ये पहली बार के विधायक थे।
हम्म।
मैं इनको बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ। इनके जानकारी नियमों के प्रति, विधानसभा की जो परंपराएं हैं उनके प्रति कितनी है, ये मुझे इसका पूरा इल्म है। मैं इसके ऊपर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता।
हम्म।
लेकिन जो हमारा जो एंटी डिफेक्शन लॉ है वो खरीदो फरोख्त की राजनीति पर अंकुश लगाता है।
हम्म हम्म।
वो सत्ता का जो व्यापारीकरण है, जो सत्ता के सौदागर हैं, जो वो व्यापार कर रहे हैं, उसके ऊपर अंकुश लगाता है।
हम्म। हम्म। जी।
मैंने उसकी जो कानून की मंशा है उसी के अनुरूप अपना फैसला दिया है।
हम्म।
मुझे इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहना।
हम्म हम्म। साथ ही स्पीकर सर, एक आखिरी सवाल आपसे लेना चाहूंगी। Himachal Pradesh की राजनीति में, Himachal Pradesh की विधानसभा में, लोकतंत्र के इस मंदिर में जो तस्वीर कल बनी, जो बीते कल जो सब कुछ वहां पर हुआ, उठा पटक कागजों को फेंका गया, अब कहीं ना कहीं जिस तरह से ये बड़ा ही दुर्भाग्यपूर्ण तस्वीर जो वहां पर बनी, आज से पहले Himachal Pradesh की राजनीति में इस तरह की तस्वीरें नहीं देखी गई थी। बतौर स्पीकर आप इस पूरे घटनाक्रम को कैसे देखते हैं? क्योंकि लोकतंत्र के मंदिर के अंदर इस तरह की अगर हरकतें हों, इतने भारी संख्या में मार्शल्स को बुलाना पड़े, हाथ पकड़ पकड़ कर विधायकों को अगर बाहर निकालना पड़े, तो ये शर्मसार करने वाला है सर, हमारे प्रदेश के लिए, हमारे हमारे प्रदेश की राजनीति के लिए।
कल कल का जो आचरण और परसों का जो आचरण
हम्म।
जो विपक्ष के मान्य सदस्य हैं उनका था, वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण था और उस आचरण से मैं भी जो है आ, आ, मुझे भी अच्छा नहीं लगा और I am hurt very badly also, क्योंकि जब सदन को मैंने बर्खास्त कर देता हूँ, बर्खास्त करने के बाद भी सदन के अंदर जो लोग नारे लगाते रहते हैं, अश्लील भाषा का प्रयोग करते हैं, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है।
जी। हम्म। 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 जी।
सभी व्यक्तियों को अपनी अपनी बात रहने का हक है, मुझे भी एज ए स्पीकर अपनी बात कहने का हक है, क्योंकि लोकतंत्र प्रजातंत्र का मतलब ही यही है, कन्विंस और गेट कन्विंस्ड।
हम्म। जी।
अगर आप कन्विंस नहीं होते हैं और आप जो है हैं भी माइनॉरिटी में, तो आपको मेजॉरिटी की बात माननी पड़ेगी।
हम्म।
मैं रूलिंग देता हूं, रूलिंग को डिफाई करते हैं, मार्शल्स को ऑर्डर करता हूं एज पर विधानसभा रूल्स एंड प्रोसीजर, उनके साथ हत्यापाई होती है, मुझे मेरे चैम्बर के अंदर घेराव किया जाता है, मेरे खिलाफ असंसदीय भाषा का प्रयोग किया जाता है, मेरे यहाँ सारे 25 के 25 इस चैम्बर की, जिस चैम्बर में बैठा हूँ आप देख सकते हैं, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा 10 आदमी बैठ सकते हैं।
जी। जी। हम्म हम्म।
25 लोग जो है दरवाज़ा तोड़ के अंदर आते हैं, दरवाजे को धक्का मार के अंदर आते हैं, कोशिश दरवाजे को तोड़ने की करते हैं। जो वहाँ पर बेचारे क्लास फोर कर्मचारी होते हैं, क्योंकि ये स्पीकर रहे साल भर पहले जो है विपिन परमार, और उनको डराते हैं, मैं भी स्पीकर रहा, भाई तुम रहे स्पीकर थे तब तुम्हारा अधिकार इस चैम्बर पर था, आज तुम्हारा अधिकार सिर्फ मान्य सदन की उस कुर्सी पर है जिस कुर्सी पर आप बैठते हैं, इससे ज़्यादा कोई अधिकार नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
आपका अधिकार ये नहीं है कि आप चैम्बर, स्पीकर के चैम्बर की जो है दरवाजे को धक्का मार के आ जाएं और स्पीकर की कुर्सी पर बैठने का प्रयास करें या स्पीकर को अंदर जाकर जो है ह्यूमिलेट करने की कोशिश करें, बदमगजी करने की कोशिश करें।
जी। हम्म। हम्म।
ये आचरण बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण था और ये सारा रिकॉर्डेड है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
विधानसभा हमारी जो है वो उसकी हर एक जो क्षण है वो रिकॉर्डेड है, वो कैमरास के अंदर है और अगर आवश्यकता पड़ी तो कैमरा की सारी जो क्लिक्स हैं और जो रिकॉर्डिंग है वो भी हम दिखाएंगे।
हम्म। जी जी।
और मैंने तो कोई एक्शन नहीं लिया, मैं तो सदन के अंदर गया, मुझे नहीं जानकारी थी कि सत्ता पक्ष कोई ऐसा प्रस्ताव ला रहा है।
हम्म हम्म।
जब वो सत्ता पक्ष ने प्रस्ताव लाया उसको भी मैंने वोट के लिए डाला, क्योंकि मैंने नहीं किया उनको।
हाँ जी। हम्म हम्म।
जब वो प्रस्ताव जो है वहाँ 34 मेंबर अंदर थे, उन्होंने सपोर्ट किया और 25 मेंबर जो है जिनके खिलाफ वो प्रस्ताव आया उन्होंने उनकी खिलाफत की, तो कैरी तो 34 का होना था और मैंने सस्पेंड किया जो मुझे करना था एज पर द विधानसभा जो नियम और कानून है।
हाँ जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
सस्पेंशन के बाद मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि आप बाहर जाइए, अब आप सस्पेंड हो चुके हैं, जो अगली कार्रवाई विधानसभा की होगी आज और कल, उसके लिए आप सस्पेंडेड हैं, बाहर नहीं गए।
हम्म। हम्म।
फिर मैंने ऑर्डर किया मार्शल को और मार्शल को ऑर्डर करने के बाद भी नहीं गए। और हमारा नियम रूल ये बोलता है कि जैसे ही विधानसभा स्थगित हो जाएगी, चाहे लंच के लिए स्थगित हो जाएगी, चाहे डिस्ट्रप्शन की वजह से स्थगित हो जाएगी, तो कोई भी मान्य सदस्य सदन के अंदर नहीं बैठ सकता, अंदर नहीं रह सकता।
हम्म जी। हम्म
डेढ़ घंटा अंदर बैठकर जो है ड्रामा करते रहे। ये भारतीय जनता पार्टी से जो चुने हुए जो लोग हैं, विपक्ष के जो लोग हैं, क्या इनको संवैधानिक अधिकार था उनके अंदर बैठने का, इस प्रकार का आचरण करने का?
हम्म
जो राम भगवान का नाम लेते हैं, राम भगवान का आचरण उनको मालूम है क्या?
हम्म
तो ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है हिंदुस्तान के लोकतंत्र के लिए।
हम्म
और ये सदन के अंदर की कार्रवाई है। आपने मुझे एज ए स्पीकर पूछा है तो मैंने इस बात को यहाँ पर कहा है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल
और मुझे कांग्रेस से कुछ लेना देना नहीं है, कुछ भारतीय जनता पार्टी से लेना देना नहीं।
जी बिल्कुल।
जब तक मैं अध्यक्ष की कुर्सी पर हूँ, मेरे सामने विठल भाई पटेल जी की जो है फोटो रहती है। विठल भाई पटेल इस मान्य सदन के पहले चुने हुए अध्यक्ष हैं, 1935 बिफोर इंडिपेंडेंस, जब ये काउंसिल चैम्बर था, जब हिंदुस्तान की राजनीति का केंद्र बिंदु था, जहां यहाँ पार्लियामेंट लगती थी, सिलेक्टिव गवर्नमेंट चलती थी, मैं उस ऐतिहासिक कुर्सी पर बैठता हूं जिस पर विठल भाई पटेल बैठते थे, जिन्होंने अध्यक्ष पद की शुरुआत की, विधानसभा सचिवालय की शुरुआत की, जिन्होंने इंडिपेंडेंस ऑफ जो है स्पीकर का जो ऑफिस है उसकी बात की है।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
और मैं इन सभी माननीयों को जानता हूं जो सत्ता, जो जो स्पीकर भी रहे हैं और इस मान्य सदन के सदस्य भी रहे हैं।
बिल्कुल।
मुझे उन उनके बारे में व्यक्तिगत कोई टिप्पणियां नहीं करनी है।
हम्म
मेरा आचरण एज ए स्पीकर जो है वो निष्पक्ष है और रहेगा।
बिल्कुल।
हाँ, मैं किसी न किसी पार्टी का सदस्य जरूर हूँ, तभी मैं स्पीकर बन सका हूँ, ऐसे तो मैं बन नहीं सकता था।
हम्म हम्म
और मैं सदन का भी जो है आभारी हूँ कि सभी ने, सत्ता पक्ष और विपक्ष के साथियों ने निर्बोध मुझे चुना है और मैं हर प्रकार की चैलेंज जो है फेस करने के लिए भी तैयार हूँ।
जी। बिल्कुल बिल्कुल सर, आपने बिल्कुल सही कहा कि लोकतंत्र के मंदिर में इस तरह की चीज़ों का कोई स्थान नहीं है और इसीलिए आपका ये स्पष्टीकरण बेहद महत्वपूर्ण है।
Thank you very much.
स्पीकर सर, आप हमारे साथ जुड़े, आपने अपना महत्वपूर्ण समय News18 JKLH को दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर।